हेलो फेंट्स वॉल्कम बैक तो देख चैनल दोस्तो इस वीडियो में रिलाइंस कॉमिनिकेशन लिमिटेट को लेकर के हम चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्विस्ट करना चाहूंगा अगर आप चैनल को फर्स्ट एंड देख रहे हैं सब्सक्राइब करके बैल आइकन को हिट कर लिजिए और डिमेट अकाउंट अगर आपको उपन कराना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है दोस्तो रिलाइंस कॉमिनिकेशन लिमिटेट का इस स्टॉक प्रैस देखें दो 2.04% के गिराउट के साथ 2.40 के उपर ट्रेड हो र जिरो का दोस्तो आप लोगों को लगता है कि मुकेश अमबानी और अनिल अमबानी भले ही दोनों अलग अलग लगते हों लेकिन रियालिटी कहीं कुछ और है इसको प्रूफ करने के लिए मैं आज जो आप लोगों से जो शेयर करूंगा जो पिक्स दिखाऊंगा ये देख आर कौम से रिडेट करके मैं इसलिए बताता हूं दोस्तों क्योंकि आर कौम के स्पेक्ट्रम को रिलाइंस जियो आज यूज करके इतना बड़ा ब्रैंड बन चुका है और जो मुकेश अमबानी के इस रईसियत के पीछे की कह सकते हैं बैक बोन भी है अगर आर कौम ने स् हाई की भी जिम्यदारी बंदी है कि बड़ा भाई कहीं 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 से अनिल अमबानी को छोटे भाई को समाले तकि वो अपने बिजनेस को ठीक कर पाए लेकिन ये बाते तो हैं अंदर की हम लोगों को पता नहीं चलती है कि क्या हो रहा है लेकिन जो भी है बाहर के चीज़े जो देखती हैं वो आ गई हैं सामने आप देख सकते हैं फैमिली फंक्शन था मुकेश अम्बानी के जो यंगर जो इनके बेटे हैं अनन्द अम्बानी उनकी जो फियानसे हैं उनका नाम है राधी का मर्चेंट भारत नाटियम से जोड़ा हुआ इनका एक फैमिली फंक्शन था और इसी फैमिली फंक्शन में बहुत से बड़े बड़े हस्तियां बहुत से बड़े बड़े एक्टर्स और क्रिकेटर्स, पॉलिटिशियन्स सभी कि सभी लोगों की एंट्री हो रही थी पहली फोटो है आई होप आपको देख रहा होगा स्क्रीन पर यह देख सकते हैं यह मुकेश अंबानी है और यह अनिलंबानी है अब देख सकते हैं यह क्लियर पिक्चर साफ साफ दिखाई दे रही है दोनों भाई एक दूसरे से ऐसा लग रहा है कुछ किसी मुद्दे के कि हाँ पिप देख सकते हैं रिसीव करने के लिए इनी दोनों भाईयों ने जमेदारी ले रखी दिया ऐसा लगता है राइट तो दोस्तों 2005 में इन दोनों के बिजनेस सेपरेट हो गए जब 2002 में इनके पिता की डेथ होई धेरुभाई अमबानी की उसके बाद तीन साल बा एशिया के टॉप 5-6 लोगों में इनका नाम है वही अनिल अमबानी की बात करें उनकी परसनल वेल्थ तक बताया जाता है कि इरोड हो चुकी है लेकिन रियालिटी क्या है ये भगवानी जानता होगा और अनिल अमबानी ही जानते होंगे बहराल दोस्तों आप देख सकते ह ये पिक्स आपको देख करके वागवह ऐसा लगेगा कि इन दोनों बाईयों में काफी अन्दर से बनी हुई है लेकिन दोस्तों क्या होता है कि फैमिली फंक्शन है तो फैमिली फंक्शन में एक दूसरे को थोड़ा दिखाना भी होता है कि क्लोसनेस है लेकिन रियालिटी है हो सकती कि हम दोनों की माँ तो जदा है ना को किला है तो डफिनिट डी यहां पर इन दोनों के बीच में यह जो अब पिकटर देखिये आपसे ब्रहएं सबसे पहले हाथ पकड़ा हाथ पकड़े गेस्ट का अनिलंबानी और उसके बगल में मुकेश अम्बानी खड़े होके देख रहे हैं मुस्करा रहे हैं राइट तो दोस्तों अगर आप देखें यहां पे तो अनिलंबानी ने जो कुछ भी किया है GEO के लिए आज उसकी बदवलत GEO देखिये कहा है लेकिन R.C.M. के अनिलम्बानी को भी जीओ के मुकै शंबानी ने थोड़ी बहुत मदद करी है लेकिन R.C.M. के इस्टेक होलडर्स या R.C.M. के की जो R.C.M. का जो मतलब बिस्नेस मौडल है उसको सरवाइब कराने के लिए नहीं बलकि अने लंबानी को specifically इन्होंने एक बर मदद करी थी जब इनको जेल जाने की धमके मिली थी जेल जाने से बचाने के लिए इन्होंने कुछ पेमेंट करी अने लंबानी को जेल जाने से बचा लिया ये 2019 में एरिक्सन से जुड़ा हुआ कोई मामला था तो कोर्ट ने याँ पे इनको जो है इस्ट्रिक्ली कहा था आपको जेल हो सकती है बहराल दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक और पिक्चर है जहां पे दोनों भाई आगल वगल में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं आप देख सकते हैं तो दोस्तों मेरे इस पूरे मामले मतलब इस ख़ब वीडियो के अंदर आपको यही समझाना दिखाना था कि आप देख सकते हैं इन दोनों भाईयों में अंदर ही अंदर कितनी ज़्यादा क्लोजनेस है और ये इन पिक्चर से साफ साफ दिखता है सिर्फ यही नहीं बलकि इसके अलावा जितने और भी इवेंट्स हुए हैं मुकेश अंबानी के फैमिली के अंदर उन सभी को इन्नों ने अनिल अंबानी ने अटेंड किया है बकाईदा क्योंकि अभी इनके एक ग्रैंडसन हुए हैं जिनका नाम है पृत्वी अंबानी इ इनके फैमिली में भी चार लोग हैं इनको लेकर करके रैट कोकिला बिन बच्चन दोनों और बानी जो हैं इन दोनों फैमिलीuchtड के मतलब को जोड केशन कोशिश करती है नहीं जोड़े हुए हिप फैमिली के अंदर दोनों भाईयों की आप लोगों को आई होप थोड़ी बहुत राहत देरी होगी इस बात को लेके कि चलो कम से कम मुकेश अनिलंबानी और मुकेश दोनों एक दूसरे के साथ तो हैं बट दोस्तों ये हम लोगों को तब ज्यादा अच्छा लगता जब आर क को बिजनेस आर कौम के बिजनेस को कम से कम रिवाइव कराने के लिए मुकेश अनिलंबानी कहीं से मदद करें अब वो पॉलिटिकल मदद हेल्प हो चाए फिनैंशल हेल्प हो किसी भी तरीके की मदद कर सकतें ये भी माना जाता है कि मुकेश अनि भारत सरकार जो जैसे भी आप बचा सकते हो तो बचाओ उस कंपनी के बिजनेस को बचाओ तब तो समझेंगे कि हाँ आपके क्लोसनेस भी है सरकार से प्लस आप अपने भाई की जो भाई के बिजनेस को कम से कम देखे आर कौम के बिजनेस को भी अगर ये अच्छे से चलाने शुरू कर दे थी लेकिन उसके जो डेट हैं उसको लेकर के आर बियाई ने अपनी मतलब जो हदे पार कर चुका है और रेडी आर बियाई उसको इंसॉल्वेंट मतलब उसके खिलाफ जो है एंसी एल्टी के अंदर प्रोसेडिंग चलवा रहा है राइट तो इनका पूर्टफोलियो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है बस इनके सारे जो डेट हैं उस डेट को रिड्यूस अचानक इनके पास पैसा तो बरसेगा नहीं पेड़ तो लगा नहीं है कहीं इनके पास कि पेड़ हिलाया और पैसा गिर गया पूरे सारे करजा उतार दिया ऐसा तो हो नहीं सकता तो यह धीरे धी है उसको सही तरीके से अच्छे से उसको कंड़क्ट करना यह बहुत जरूरी है और के स्टेकोलडर के लिए प्लस कंपनी अच्छी खासी बनी बनाई इन दोनों बाईयों के बड़े रिस्पेक्टेड फादर दीरुबाय अम्बानी की बनाई हुई पहली कंपनी है तो उसको एट लिस्ट जो है चलते देना रहना चाहिए बाकी ही देखते हैं क्या होता है दोस्तों आई होप आपको छोड़ी सी वीडियो अच्छी लगी होगी आई होप लाइक डिट अगर आपको एक कॉंटेंट अच्छा लगा हो लाइक करतीजेगा इस वीडियो को पाकि आप अपना ख्या लेखिए आगे मिलेंगे हम कोई अपडेट आएगे उसको लेकर के दिसकस करते हुए तil then, take care.